Hello friends, welcome to model school Rajgarh. दोस्तों ARP पद पर शिक्षक नेताओं की गड़ी नज़र। जी हाँ दोस्तों, एकेडमिक रिसोर्स पर्सन ये परियोजना का नया पद है जो कि एबीआरसी का स्थान लेगा। अब एबीआरसी और एनपीआरसी के पद दोस्तों समाप्त हो गए हैं। अब ARP पद पर जो शिक्षक नेता हैं, चूँकि ज़्यादा से ज़्यादा बीआरसी पद पे शिक्षक नेता ही का, काबिज रहे हैं और इनके पद समाप्त हो जाने से पत्र कहता है कि बौखलाहट है शिक्षक नेताओं में। तो आते हैं दोस्तों पत्र की जुबानी में देखते हैं कि शिक्षक नेताओं की कैसी है गड़ी नज़र और कैसी बौखलाहट है। पूरी की पूरी न्यूज़ आपके सामने कवर करते हैं। एबीआरसी से हटाए गए शिक्षक नेताओं की ARP पर है नज़र। जी हाँ दोस्तों, शुक्रवार को जारी होगा विज्ञापन। अमर उजाला ब्यूरो की खबर है। प्रतापगढ़ जनपद में विशेष संवाददाता ने दोस्तों कवर किया है। प्रतापगढ़ बेसिक शिक्षा विभाग में एबीआरसी और एनपीआरसी का पद समाप्त होने से शिक्षक नेताओं के चेहरे की हवाइयाँ उड़ सी गई हैं। अब उनकी नज़र ARP यानी एकेडमिक रिसोर्स पर्सन पर टिक गई है, मगर विकास खंड स्तर पर सिर्फ छह पद ही सृजित किए गए हैं। मगर दावेदारों की संख्या अधिक होने से शिक्षक नेताओं ने अभी से माथापच्ची करना शुरू कर दिया है। बेसिक शिक्षा विभाग में अभी तक ब्लॉक स्तर पर पाँच पाँच एबीआरसी और न्याय पंचायत स्तर पर एनपीआरसी का चयन किया गया था। एबीआरसी को विषय विशेषज्ञ के रूप में इसलिए तैनाती की गई थी कि वह स्कूलों का भ्रमण करके बच्चों को विषय वस्तु की शिक्षा देंगे, मगर अधिकांश पदों पर शिक्षक नेताओं का चयन होने से वह ना तो स्कूल जाते थे और ना ही बच्चों को जानकारी दे, दे पाते थे। तो दोस्तों ये है न्यूज़ अमर उजाला की, और अमर उजाला ने कवर किया है कि शिक्षक नेता ऐसे पदों पे काबिज हो गए थे जो स्कूल नहीं जाते थे और ना ही बच्चों को कोई उपयुक्त जानकारी दे पाते थे, मगर साहब बनकर सहयोगियों पर धाक जमाते थे। तो साहब बनकर सहयोगियों पे धाक जमाते थे, ऐसा पत्र का मानना है। एनपीआरसी का चयन स्कूलों की सूचनाएं देने के लिए किया गया था, मगर बेसिक शिक्षा मंत्री के एबीआरसी एनपीआरसी का पद समाप्त होने से वो मायूस से हो गए हैं। अब विभाग ब्लॉक स्तर पर छः छः ARP नियुक्त करने की तैयारी कर रहा है। उसमें पांच विषय विशेषज्ञ और एक प्रशासनिक व्यवस्था संचालित करने के लिए नियुक्त करने को कहा गया है। दोस्तों ये जो ARP का पद होगा इसमें पांच अपने विषय के विशेषज्ञ होंगे और एक ARP ऐसा होगा जो संतुलन बनाने के लिए, समन्वय बनाने के लिए, प्रशासनिक व्यवस्था संचालित करने के लिए उसे नियुक्त किया जाएगा।
शुक्रवार को इसके लिए विज्ञापन निकल रहा है। हमारे जनपद प्रतापगढ़ में फ्राइडे को फ्राइडे को आप पेपर देखेंगे तो उसमें ARP पद का विज्ञापन दोस्तों रहेगा। अभी तक एबीआरसी रहे शिक्षक नेताओं की नज़रें अब ARP पर टिक गई हैं। जी हाँ दोस्तों, लंबे समय से जो शिक्षक नेता रहे हैं और जो कि बीआरसी के पद पे काबिज रहे हैं, सीधी सी बात है, जाहिर सी बात है, कोई अपने पद जो मूल पद है उसे वंचित नहीं होना चाहेगा। तो नज़रें उनकी टिक गई हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, नज़रें टिकनी भी चाहिए, क्योंकि ऐसे पद हैं जिसके माध्यम से ब्लॉक स्तर पे उनको एक रिकग्निशन मिली थी और कोई अपनी पहचान को खोना नहीं चाहता है। कोई बुरी बात भी नहीं है, अच्छी ही बात है कि उनकी नज़रें टिक गई हैं। पद सीमित होने और अभ्यर्थी अधिक होने से अधिकारी भी चहेते लोगों को कुर्सी पर नहीं बैठा पाएंगे। पद सीमित हो गया है, कैंडिडेट्स फॉर्म ज़्यादा डालेंगे तो जो मोस्ट वांटेड पर्सन है, जो चहेते लोग हैं, ऐसा पत्र का मानना है कि चहेते लोगों को भी अधिकारी कुर्सी पर नहीं बैठा पाएंगे। वास्तविकता क्या होगी वो सामने आएगी, लेकिन पत्र का मानना है कि अधिकारी भी चहेते लोगों को कुर्सी पर नहीं बैठा पाएंगे, यानी पत्र का मानना है कि निष्पक्ष चयन होगा। ऐसे में शिक्षक नेताओं ने जनप्रतिनिधियों का चक्कर लगाना शुरू कर दिया है। शिक्षक नेता जनप्रतिनिधि का चक्कर लगा रहे हैं ARP पद के लिए, ऐसा पत्र का मानना है। फिलहाल अब यह देखना है कि या अपनी मुहिम में कितना सफल होते हैं, यानी शिक्षक नेता अपनी इस मुहिम में कितना सफल होते हैं, ये जो है भविष्य में का विषय है। तो दोस्तों, ये ARP पद पर शिक्षक नेताओं की गड़ी नज़र पत्र ने शिक्षक नेताओं का मखौल उड़ाया है और ये कहा है कि उनकी नज़रें गड़ गई हैं। तो दोस्तों, ये न्यूज़ कैसी लगी? अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल पे कमेंट करना, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षक भाई बहनों के बीच में शेयर करना। लेकिन अगर आप मॉडल स्कूल राजगढ़ के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पे नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हो, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.